Hello student, welcome to my YouTube channel JK's Mathematics. और आज के वीडियो में हम देखेंगे Exercise 7.1 का क्वेश्चन नंबर 13 टू 16। तो चलो आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन लेने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, मैंने क्वेश्चन नंबर 1 टू 12 तक अभी तक 3 videos अपलोड किए, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो जिसने नहीं देखा है वो देख लो। चलो तो क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 13। तो चलो, two numbers are selected at random without replacement from the first 6 positive integer, बराबर है। तो let x denote the larger of two numbers of 10, find e of x means find the expected value. तो देखो आपको क्या दिया है, एन ऑफ एस, उन्होंने कहा है from first 6 positive integer. तो फर्स्ट 6 पॉजिटिव इंटीजर कौन से, 1 2 3 4 5 एंड 6। तो एन ऑफ एस आपको मिल जाएगी कितनी, 6। एंड एक्स डिनोट्स, तो क्या बताता है x, the larger of two numbers, of two numbers. तो उसके लिए पहले हमें एन ऑफ एस लेनी होगी। तो चलो हम क्या करेंगे, उन्होंने कहा है two numbers are selected at a random. तो सिलेक्शन कैसे हो सकता है एन ऑफ एस, मतलब मैं फर्स्ट वन सेलेक्ट करूँगा, सेकंड लूँगा 2, फर्स्ट वन सेकंड का 3, first one second 4, first one second 5 and first one second 6। आप बोलोगे वन कॉमा वन क्यों लिया, विदाउट रिप्लेसमेंट। अगर 1 सेलेक्ट कर लिया तो 1 बचेगा क्या वहाँ पे, नहीं, तो मैं उसको फिर से सेलेक्ट नहीं कर सकता हूँ, बराबर है ना। तो वहाँ पे देखो यहाँ पे सेम 2 कॉमा 1, 2 कॉमा 2 नहीं चलेगा, 2 comma 4, 2 comma 5 and 2 comma 6। Next 3 comma 1, 3 comma 2, 3 comma 3 नहीं चलेगा, 3 comma 4, 3 comma 5 and 3 comma 6। Next 4 comma 1, 4 comma 2, next 4 comma 3, 4 comma 4 नहीं, 4 comma 5, 4 comma 6। Next 5 comma 1, 5 comma 2, 5 comma 3, 5 comma 4, 5 comma 5 नहीं, डायरेक्टली 5 कॉमा 6। चलो 6 comma 1, 6 comma 2, 6 comma 3, 6 comma 4, 6 comma 5, बराबर। ये आया आपका रैंडम सिलेक्शन, बराबर है। तो x denote the larger of two numbers, तो लार्जर चाहिए, जो सिलेक्शन होगा उसमें लार्जर। तो लार्जर हम क्या लिख सकते हैं, 2 लार्जर है, 3 लार्जर है, 4 लार्जर है, 5 लार्जर एंड 6 लार्जर। मैंने स्किप किया 1 क्योंकि 1 किसी से भी लार्ज नहीं हो सकता है, 2 हो सकता है, 2 1 से लार्ज हो सकता है, बराबर है क्या, लार्जर ऑफ 2 सिलेक्शन। तो चलो एक्स मिल गया हमें, तो आप ड्रॉ करते हैं हम टेबल।
तो यहाँ पे आएगा ये आपका टेबल। तो चलो यहाँ पे लेता हूँ मैं first one that is X, यहाँ पे होगा प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स। बाद में हमें एक्सपेक्टेड वैल्यू चाहिए तो यहाँ पे आएगा X I multiply by P I, बराबर है ना, फार्मूला ही वैसा है। तो एक्स आया आपका 2 3 4 5 एंड 6, बराबर है। तो probability of getting 2 larger, तो प्रोबेबिलिटी का फार्मूला होता है P of A is equal to N of A divided by N of S. तो, तो 2 आया, तो 2 कौन सी दो जगह पे लार्जर है, देखो यहाँ पे 2 लार्जर है, यहाँ पे 2 लार्जर, तो ऐसे कितने हैं, तो 2 डिवाइडेड बाय टोटल कितने हैं, तो टोटल एन ऑफ एस मैंने यहाँ पे 6 लिखा था, ये एक्स है, तो एन ऑफ एस आया 5 5 है, मतलब टोटल आया आपका 30, बराबर है ना। तो चलो next getting 3 as a larger, तो 3 देखो यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 3 है, तो 1 2 3 4, ऐसे 4 चांसेस है जहाँ पे 3 लार्जर आ सकता है। तो यहाँ पे आएगा 4 अपॉन 30। चलो 4 की जगह देखो 4, यहाँ पे 4 ही 2 3 4 5 एंड 6, बराबर है। तो यहाँ पे आएगा 6 अपॉन 30। चलो 5 लार्जर वाले, तो यहाँ पे 5 1, ये 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8, 8 जगह है ऐसी जहाँ पे 5 लार्जर है, तो ये आएगा 8 अपॉन 30। एंड लास्ट वन 6 लार्जर वाले देखो यहाँ पे ये 6 और ये 4 कितने हुए 10, तो हमें मिलेगा 10 अपॉन 30, बराबर है। तो चलो उसके बाद हमें निकालना है X I into P I, ये आपका एक्स आई, ये आपका पी आई, तो 2 मल्टीप्लाई बाय ये आएगा 4 अपॉन 30, 3 4 ज़ा 12 अपॉन 30, नेक्स्ट 4 6 ज़ा 24 अपॉन 30, 5 8 ज़ा 40 अपॉन 30 एंड 6 10 ज़ा 60 अपॉन 30। तो चलो बताओ टोटल, तो 30 तो आएगा कॉमन, 4 प्लस 12 16, तो ये कितना होगा 40, 40 प्लस 40 80, 80 प्लस 60, तो ये आएगा 140 अपॉन 30, तो आएगा एक्सपेक्टेड वैल्यू।
E of x is equal to होता है summation of X I multiply by P of. तो इसकी समेशन आई आपकी देखो 140 डिवाइडेड बाय 30, तो ये कैंसिल हो जाएगा और इसको आप आगे सॉल्व कर सकते हैं। थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, टू बचता है तो ये आएगा 4.667। ये आई आपकी एक्सपेक्टेड वैल्यू। आया समझ में? Very simple. अगर वीडियो समझ में आ रहा है, वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलो। तो चलो let's take the question number 14। देखो क्या है question number 14। Let x the denotes the sum of number of tens when two fair dice are rolled. Find the standard deviation of x when two fair dice are rolled. तो एन ऑफ एस का फार्मूला होता है, हमें मालूम है सिक्स रेस टू एन, तो डाइस कितने हैं, एन इज इक्वल टू 2, तो मैं लूँगा सिक्स स्क्वायर, तो ये मिल जाएगा 36। तो ये है आपका एन ऑफ एस, ये हमने ऑलरेडी देखा हुआ है। तो चलो एक्स क्या है, तो एक्स डिनोट क्या कहा उन्होंने, x denote the sum of numbers, sum of numbers. तो चलो सम क्या आ सकती है, तो मिनिमम सम देखो वन प्लस वन यहाँ पे आ सकती है 2, बाद में 3 4 5 6 7 8 9 10 11 एंड लास्ट में 12। तो ये हमने देखा था, देखो हम जो छोटे थे, यहाँ पे आएगी सम 2, यहाँ पे आएंगी सम 3, यहाँ पे आएंगी सम 4, यहाँ पे आएंगी सम 5, यहाँ पे आएंगी सम 6, यहाँ पे देखो ये सब 7 वाले सब, यहाँ पे आएगी 7, यहाँ पे आएगी सम 8, ये देखो सब 9, यहाँ पे 10, ये 11 एंड ये लास्ट वाला यहाँ पे आएगी सम आपकी 12। तो इसका ही हमें क्या करना है, स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड आउट करना है। चलो तो सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे मैं टेबल बनाता हूँ हॉरिजॉन्टल, क्योंकि जगह की वजह से, क्योंकि नंबर बहुत सारे, तो, तो यहाँ पे आएगा आपका x और यहाँ पे आएगा आपका पी ऑफ एक्स। तो चलो वन बाय वन क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो चलो x क्या है आपका, sum is 2, sum is 3, sum is 4, 5 6 7 8, nine, ten, eleven and last one is twelve, बराबर है। तो समिंग गेटिंग टू की probability, तो probability of any event A is equal to आपको मालूम है क्या होता है, N of A divided by N of S. तो एन ऑफ ए देखो सम probability आने के चांसेस कितने, वन, टोटल कितने हैं थर्टी सिक्स, तो यहाँ पे आएगा आपका one by thirty six. Three वाले देखो, थ्री वाले वन टू, तो यहाँ पे आएगा two by thirty six. Four वाले देखो वन टू थ्री कितना है थ्री अपॉन थर्टी सिक्स। चलो तो फोर फाइव वाले वन टू थ्री फोर, तो ये आएगा फोर बाय थर्टी सिक्स। चलो सिक्स वाले one two three, sorry six वाले one two three four and five, तो यहाँ पे आएगा आपका five by thirty six. Seven वाले देखो आप one two three four five and six, तो ये आएगा सिक्स अपॉन थर्टी सिक्स। बाद में एट से कम होते जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, तो ये आएगा five upon thirty six. Nine वाले देखो वन टू थ्री फोर, तो ये आएगा आपका four upon thirty six. Ten वाले वन टू थ्री, तो ये आएगा आपका three upon thirty six. Eleven two by thirty six, तो यहाँ पे लिखता हूँ टू बाई थर्टी सिक्स, और ट्वेल्व वाला है वन अपॉन थर्टी सिक्स, बराबर है। ये आ गई आपकी probability. तो अब हमें फाइंड आउट करना है स्टैंडर्ड डेविएशन। तो स्टैंडर्ड डेविएशन का फार्मूला है square root of variance of x, लेकिन वेरिएंस का ऑफ एक्स का फार्मूला होता है देखो summation of X I square into P I minus summation of X I P I bracket square, ये होता है आपका वेरिएंस ऑफ एक्स। तो मुझे क्या चाहिए, एक्स आई पी आई होगा, तो उसका टोटल हम क्या करेंगे आप, उसके बाद हम फाइंड आउट करेंगे X I into P I, क्योंकि ये एक्स आई ये है पी आई, तो दोनों का मल्टीप्लिकेशन हम यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे, बराबर है। तो टू ये पे आ जाएगा two by thirty six, two three जा होगा six by thirty six, four three जा होगा twelve by thirty six, four five four जा होगा twenty by thirty six, six five जा होगा thirty upon thirty six, six seven जा होगा forty two upon thirty six, five eight जा forty upon thirty six, four nine जा थर्टी सिक्स अपॉन थर्टी सिक्स, ये आएगा थर्टी अपॉन थर्टी सिक्स, ये आएगा इलेवन टू जा twenty two upon thirty six and last twelve upon thirty six. बाद में उन सबका टोटल करना है आपको, ये ध्यान में रखना है। बाद में हमें चाहिए एक्स आई स्क्वायर, तो यहाँ पे करता हूँ मैं एक्स आई स्क्वायर, बराबर है। तो एक्स आई का स्क्वायर करो तो एक्स आई टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फाइव का स्क्वायर आएगा ट्वेंटी फाइव, सिक्स का थर्टी सिक्स, सेवन का फोर्टी नाइन, एट का होगा कितना सिक्सटी फोर, नाइन का एटी वन, टेन का हंड्रेड, इलेवन का वन ट्वेंटी वन एंड ट्वेल्व का वन फोर्टी फोर, बराबर है। तो चलो बाद में निकालेंगे क्या, तो अब हमें चाहिए X I square into P I, बराबर है। तो इनका मल्टीप्लिकेशन फोर मल्टीप्लाई मतलब इन दोनों का मल्टीप्लाई, फोर मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा four by thirty six, next nine by sorry nine two जा होगा eighteen by thirty six, sixteen three जा forty eight by thirty six, twenty five four जा hundred upon thirty six, next thirty six five जा तो कितना होगा one eighty upon thirty six, forty nine six जा फिफ्टी सिक्स जा होता है three hundred, three hundred minus six तो ये आएगा two ninety four divided by thirty six, sixty four five जा तो ये आएगा three twenty upon thirty six, eighty one four जा तो three twenty four upon thirty six, hundred multiply by three तो ये आएगा three hundred upon thirty six, one twenty one two जा तो two forty two divided by thirty six and last one forty four divided by thirty six. तो चलो कैलकुलेशन पार्ट है उतना आप कर लोगे। तो उसके बाद हमें चाहिए वेरिएंस ऑफ एक्स, तो उसमें चाहिए summation of X I square into P I and minus of summation of X I P I bracket square. तो चलो यहाँ पे इसका सम कर लेते हैं। तो देखो क्या आएगा, summation of X I P I, आप कैलकुलेशन करके कंप्लीट करो तो आपको आंसर आ जाएगा, ये आ जाएगा देखो two fifty two divided by thirty six. अगर अगर मैंने इसको आगे सॉल्व किया तो क्या मिलेगा मुझे, सिक्स सिक्स जा सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर एंड सिक्स टू जा तो ये आया फोर्टी टू, तो सिक्स सेवन जा तो summation of X I P I मतलब एक्सपेक्टेड वैल्यू आई आपकी सेवन। तो लेकिन हमें एक्सपेक्टेड वैल्यू नहीं पूछी थी, तो चलो और एक टोटल जो हमने कर लेते that is summation of X I square into P I square, तो इसका वैल्यू आता है, तो इसका वैल्यू मैंने ऑलरेडी निकाल के रखा हुआ है, उसका वैल्यू आता है देखो one nine seven four divided by thirty six. Minimise हो सकता है तो मिनिमाइज कर सकते हैं हम। चलो तो ये वन टेन, टेन प्लस ये सेवन, सेवन प्लस फोर ट्वेंटी वन, मतलब थ्री से डिवाइड होता है, इवन नंबर है तो सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एंड सिक्स नाइन ज़ा एंड सिक्स सिक्स ज़ा। अब शायद डिवाइड नहीं होता है तो ये आ गया आपका summation of X I square into P I. तो चलो हमें कैलकुलेट करना है स्टैंडर्ड डेविएशन। तो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है square root of variance of X. तो पहले कैलकुलेट करते हैं वेरिएंस ऑफ एक्स।
क्या होता है formula, summation of X I square into P I minus summation of X I P I bracket square. तो चलो आगे सॉल्व करते हैं, इसका वैल्यू आएगा 329 डिवाइडेड बाय 6 एंड इसका वैल्यू मतलब 7 का स्क्वायर कितना आएगा 49। चलो तो आगे सॉल्व करो, ये आएगा 329, 6 से मल्टीप्लाई किया तो सिक्स थ्री हंड्रेड माइनस सिक्स मतलब 294 डिवाइडेड बाय, अ, 6। तो ये 29 प्लस 6 ये आएगा कितना 35 अपॉन 6। ये होगा आपका वेरिएंस ऑफ एक्स। अगर आपने इसे डिवाइड किया तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, फाइव बचते हैं तो फाइव बाई सिक्स क्या होता है 0.83। तो यह आपका, आपका वेरिएंस ऑफ एक्स। हमें कैलकुलेट करना है देखो स्टैंडर्ड डेविएशन। तो स्टैंडर्ड डेविएशन का वैल्यू आया, देखो क्या होता है स्टैंडर्ड डेविएशन का formula, square root of variance of X. तो चलो square root of variance of X है 5.83, तो इसका वैल्यू ऑफ एज इट इज़ रखा तो भी चलता है, और इसका वैल्यू अगर फाइंड आउट करना है तो हम बाय लॉगरिथम की हेल्प से कैलकुलेट कर सकते, बराबर है। चलो तो लेते हैं क्वेश्चन नंबर 15। तो देखो क्या है question number 15, a class has a 15 student whose ages are, तो एजेस की बने आपको in years. One student is selected in such manner that each has a same chance of being chosen, means fair होगा जो होगा वो बाद में, and the age x of selected student is recorded. तो x क्या है, age of the student. Okay, what is the probability distribution of a random variable x? तो probability distribution find out करना है। Next find mean find out करना है, variance find out करना है and standard deviation find out करना है। देखो तो एज, तो एज कितना है, स्टार्ट होता है 14 से और एंड होता है 20 को। तो एज कितना है 14, 15, 16, 17, 18, 19 एंड 20। तो एन ऑफ एस पहले निकाल लेते हैं। चलो N of S total number of student हमें दिए कितने 15। तो चलो पहले Probability distribution, वहीं पे वेरिएंस, वहीं पे मीन हम क्या करेंगे एक ही टेबल में फाइंड आउट करेंगे। तो चलो टेबल ड्रा करते हैं। तो फर्स्ट यहाँ पे आएगा आपका एक्स, उसके बाद यहाँ पे होगा प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स। तो एक्स हमें गिवन है 14, 15, 16, 17, 18, 90 एंड लास्ट वन 20।
तो चलो probability of save fourteen, probability of any ये क्या होता है, probability of event A is equal to N of A divided by N of S. तो फोर्टीन के कितने बच्चे सेलेक्ट हुए, तो देखो यहाँ पे फोर्टीन है, वन टू और टू ए बराबर है, जिनका एज फोर्टीन है, तो टू और divided by N of S कितना है फिफ्टीन। चलो अभी फिफ्टीन वाले एक, एक ही बच्चा है जिसका एज फिफ्टीन है, तो वन अपॉन फिफ्टीन। चलो सिक्सटीन वाले बताओ, सिक्सटीन वन टू, दो बच्चे हैं, तो चलो टू अपॉन फिफ्टीन। सेवनटीन वाले देखो, यहाँ पे सेवनटीन एक, यहाँ पे सेवनटीन दो, यहाँ पे सेवनटीन है तीन, तो सेवनटीन वाले तीन बच्चे हमें मिले, तो ये आएगा थ्री अपॉन फिफ्टीन। चलो एटीन बताओ, एटीन वाला कहाँ पे, तो एटीन वाला एक ही बच्चा है, तो हम लेंगे वन बाय फिफ्टीन। नाइनटीन वाले देखो, नाइनटीन यहाँ पे वन और ये दो, दो बच्चे हैं नाइनटीन वाले, तो ये आएगा two by fifteen. And last one twenty, तो ट्वेंटी वाला भी यही दो है, ये ट्वेंटी वन एक, ये दो और ये तीन, तो ये आया आपका थ्री बाय फिफ्टीन। तो total three plus four two five six, six plus three nine और नाइन प्लस फाइव फोर्टीन हो रही, क्योंकि यहाँ पे एक बच्चा है जिसका एज ट्वेंटी वन भी है, तो यहाँ पे मुझे लास्ट में ऐड करना पड़ेगा ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन का probability आएगा वन बाय फिफ्टीन, बराबर है। तो चलो उसके बाद हमें फाइंड आउट करना, ये मिल गया हमें probability distribution. उसके बाद हमें फाइंड आउट करना है क्या मीन, तो मीन का क्या फार्मूला होता है, summation of X I multiply by P I, बराबर है ना। तो करो मल्टीप्लाई, फोर्टीन टू ज़ा होगा कितना ट्वेंटी एट अपॉन फिफ्टीन, ये होगा fifteen upon fifteen, sixteen to ज़ा thirty two upon fifteen, next seventeen three ज़ा fifty one upon fifteen, next eighteen one ज़ा एटीन अपॉन फिफ्टीन, नेक्स्ट नाइनटीन टू ज़ा thirty eight upon fifteen, twenty three ज़ा सिक्सटी अपॉन फिफ्टीन एंड ट्वेंटी वन वन ज़ा ट्वेंटी वन अपॉन फिफ्टीन। तो इनका सम करेंगे। बाद में हमें वेरिएंस भी चाहिए, तो देखो मीन का फार्मूला क्या होता है, mean is equal to mu is equal to summation of X I multiply by P I. तो यहाँ पे आपने सम की तो आपको आंसर मिल जाएगा, बराबर है। उसके बाद हमें फाइंड आउट करना है वेरिएंस ऑफ एक्स, तो वेरिएंस का फार्मूला होता है summation of X I square into P I minus summation of X I multiply by P I bracket square, मतलब जो मीन की वैल्यू आएगी उसका हम ब्रैकेट स्क्वायर करेंगे, बराबर है। तो आगे टेबल कंटिन्यू करते हैं, तो हमें चाहिए एक्स आई स्क्वायर, तो एक्स आई कितना है 14, तो 14 का स्क्वायर होगा कितना 196, 15 का स्क्वायर होगा 225, 16 का होगा कितना 256, 17 का 289, 18 का होता है 324, 19 का होता है 361, 20 का होता है 400 एंड ये होगा 441, बराबर है। और बाद में हमें पी आई को मल्टीप्लाई करना, तो X I square multiply by P I, तो यहाँ पे ये टेबल कंप्लीट हो जाएगा, बराबर है ना। तो एक्स आई कहाँ पे X I multiply by P I, तो 196 मल्टीप्लाई बाय 2, तो ये क्या 400, तो ये आएगा 392, और फोर टू ज़ा एट, बराबर है, अपॉन 15, ये 225 डिवाइडेड बाय 15, तो 256 अपॉन 2, तो 200, 250, 500, तो 512 डिवाइडेड बाय 15, 289 मल्टीप्लाई बाय 3, तो ये 2187, तो ये आएगा 867 डिवाइडेड बाय 15, बराबर है। 324 इंटू 1, तो ये आएगा 324 डिवाइडेड बाय 15, 361 36 टू ज़ा 72, तो डिवाइडेड बाय 15, 403 ज़ा 1200 divided by 15 and last 441 divided by 15। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस कॉलम की टोटल यहाँ पे लिखनी है और इस कॉलम की टोटल यहाँ पे लिखनी है। मिनट वीडियो पॉज करके टोटल करके देखो, तो मैंने टोटल ऑलरेडी यहाँ पे दी है आपको क्रॉस चेकिंग के लिए। तो summation of X I into P I का सम आ जाएगा देखो 263 upon 15 and summation of X I square into P I आ जाएगा देखो 4683 अपॉन 15। तो चलो हमें क्या दिया है अननोन यहाँ पे, तो फर्स्ट आपको फाइंड आउट करना है mean. Mean mu is equal to क्या होता है, summation of X I multiply by P I, वही वैल्यू होती है हमारा, वही फार्मूला होता है किसका, एक्सपेक्टेड वैल्यू का। तो ये आया आपका 263 डिवाइडेड बाय 15। अगर 15 से डिवाइड किया तो 15 वन ज़ा 15, यहाँ पे बचता है 11, 15 सिक्स ज़ा 90, 15 सेवन ज़ा कितना होता है तो 105 होता है। तो आया 105, मतलब यहाँ पे कितना बचता है 5 प्लस मतलब 8, और ये 0 दिया तो 15, 15 फाइव ज़ा 75, और ये अप्रॉक्सीमेटली आएगा 17.53। उसके बाद हमें कैलकुलेट करना है क्या, second point that is variance of X.
तो वेरिएंस ऑफ एक्स का फार्मूला होता है देखो, summation of X I square into P I minus summation of X I P I bracket square. तो चलो वैल्यू पुटअप करते हैं, ये टोटल है देखो 4683 divided by 15 minus 17.53 bracket square. तो अगर आपने इसको डिवाइड किया तो फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, यहाँ पे बचते थ्री, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, तो थ्री वन टू पॉइंट थ्री और यहाँ पे आया 17.5 bracket square, five three bracket square. तो चलो ब्रैकेट स्क्वायर करो, थ्री वन टू पॉइंट टू और ये किया स्क्वायर किया तो ये मिल जाता है 307.3। तो सब्सट्रैक्शन करो तो हमें मिलेगा variance of X is equal to 4.9। यह है आपका वेरिएंस ऑफ एक्स। थर्ड हमें फाइंड आउट करना है क्या, स्टैंडर्ड डेविएशन। तो स्टैंडर्ड डेविएशन हम सिग्मा से दिखाते, which is equal to square root of variance of X which is equal to square root of variance of X की वैल्यू कितनी, 4.9। अगर आपने ऐसा ही रखा तो भी चलता है, लेकिन आप लॉग टेबल में ये स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं, तो इसकी वैल्यू आती है अप्रॉक्सीमेटली 2.21। आया समझ में? Very simple. तो चलो let's take the question number 16। देखो क्या है क्वेश्चन नंबर 16। In a meeting 70% of members favour and 30% oppose a certain proposal. बराबर है। A member is selected at random, we have to we take x is equal to 0। तो देखो x selected at random and we take x is equal to 0 if he oppose and x is equal to 1 if he is in favour. तो चलो find the E of X and variance of X. मतलब आपको दिया है x is equal to 0 and 1। 0 कब जब वो अपोज करता है एंड 1 कब जब वो क्या करता है, इन फेवर होता है। तो 0 की probability, probability ऑफ 0 तो दी है आपको 30%, तो 30 मतलब 30 अपॉन 100, तो ये कितना आ जाएगा 0.3। एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ 1 दी आपको 70%, तो ये आ जाएगा 70 अपॉन 100, तो ये कितना आ जाएगा 0.7% लिखो, डायरेक्ट लिखो, बराबर है ना। तो चलो आगे सॉल्व करो तो क्या आ जाएगा। चलो तो यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ मैं टेबल, छोटा सा टेबल आएगा यहाँ पे भी, यहाँ पे आएगा आपका x, यहाँ पे आएगा आपका पी ऑफ एक्स, बराबर है ना। x आपके दो ही है, एक 0 एंड 1, बराबर है।
ये आएगा जीरो और वन। जीरो की probability है zero point three and one की probability है जीरो पॉइंट सेवन, बराबर है। हमें कैलकुलेट करना है ई ऑफ एक्स, तो ई ऑफ एक्स को चाहिए X I into P I, बराबर है। तो चलो, तो एक्स आई यहाँ पे आ जाएगा जीरो और यहाँ पे आएगा जीरो पॉइंट सेवन, तो इसका सम होगा जीरो पॉइंट सेवन, बराबर है। नेक्स्ट वेरिएंस ऑफ एक्स के लिए चाहिए X I square into P I, बराबर है। तो इसको थोड़ा सा आगे मैं क्या करता हूँ, एक्सटेंड कर लेता हूँ। तो चलो ये क्या होगा आगे आगे, एक्स आई स्क्वायर मतलब जीरो का स्क्वायर जीरो, वन का स्क्वायर आएगा वन, तो यहाँ पे आएगा एक्स आई का स्क्वायर है, तो X I square into P I, तो कुछ चेंज नहीं दिख रहा है। यहाँ पे आएगा जीरो और वन इंटू जीरो पॉइंट सेवन ये भी आएगा जीरो पॉइंट सेवन, तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, ये आएगा आपका जीरो पॉइंट सेवन, बराबर है। तो लेते हैं, अब फाइंड आउट करते हैं एक्सपेक्टेड वैल्यू। तो E of X is equal to होता है summation of X I multiply by P I, तो इसका समेशन हमने निकाला है, कितना आया वैल्यू जीरो पॉइंट सेवन, बराबर है। बाद में वेरिएंस ऑफ एक्स ये आएगा summation of X I square into P I minus summation of X I P I bracket square, तो ये आएगा आपका जीरो पॉइंट सेवन माइनस, ये भी आया था जीरो पॉइंट सेवन, लेकिन इसका करना है अब स्क्वायर, तो ये आएगा zero point seven minus zero point zero four nine, तो एक था तो अब बन जाएंगे दो डेसिमल, मतलब ये जीरो की कोई ज़रूरत नहीं, ये आएगा जीरो पॉइंट फोर नाइन, तो सेवेंटी माइनस फोर्टी नाइन, तो ये आंसर आएगा जीरो पॉइंट टू वन। ये होगा आपका वेरिएंस ऑफ एक्स। आया समझ में? वेरी सिंपल। अगर समझ में आ रहा है, वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलो और ये वीडियो आपके ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को फॉरवर्ड करो, क्योंकि उनको भी class 12 का mathematics in simple method mean simple language में सीखने को मिलेगा। चलो तो today we will stop here. चलो thank you, have a good day.